तो हाँ भाई लोग, क्या हाल चाल है? क्या आपको पता है अगर आप फ़ोनपे के थ्रू mobile recharge करेंगे आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। जब मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिला मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड हुआ, क्योंकि मैं खुद फ़ोनपे के यूज़ करता हूँ mobile recharge के लिए। मान लीजिए आप फ़ोनपे के थ्रू टू फिफ्टी रुपीज़ का mobile recharge करेंगे, आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। और वही रिचार्ज अगर आप पेटीएम के थ्रू करेंगे आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। देखिए, पेटीएम काफ़ी ट्रस्टेड एंड पुराना ऐप है और फ़ोनपे से पेटीएम में आपको ज़्यादा फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा, उसके ऊपर भी बात करेंगे। अगर आप फ़ोनपे यूज़ करते हैं या पेटीएम यूज़ करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो गाइस, मेरा नाम है स्वरूप और आप देख रहे हैं tech sutra. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें फ़ोन पे है और इसमें पेटीएम है। दोनों में सेम मोबाइल पैक का रिचार्ज करेंगे। 149 एयरटेल का पैक है और यहाँ पर भी 149 एयरटेल का पैक है। आपको दिखाएंगे फ़ोन पे में आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। 149 में क्लिक किए और यहाँ पर भी 149 में क्लिक किए, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोन पे में आपको 151 पे करना पड़ेगा तब रिचार्ज होगा। और यहाँ पर पेटीएम में कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा, 149 ही आपको पे करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर व्यू डिटेल्स में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टू रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा फ़ोनपे में, और पेटीएम में आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। तो मेरे हिसाब से रिचार्ज के लिए फ़ोनपे से पेटीएम मच बेटर है। मैं तो mobile recharge के लिए अब से फ़ोनपे के यूज़ नहीं करूँगा। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं पेटीएम ज़्यादा बेहतर है रिचार्ज के लिए। गाइस, चलिए बात करते हैं पेटीएम में आपको एक्स्ट्रा क्या फीचर्स मिलेगा जो फ़ोनपे में आपको नहीं मिलेगा। देखिए, अगर रिचार्ज की बात करते हैं तो दोनों में आपको काफ़ी सारे रिचार्ज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे mobile recharge, डीटीएच रिचार्ज, ये सभी ऑप्शन देखने को मिलेगा। बट पेटीएम में आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेगा, जैसे ई चालान का, जो फ़ोनपे में आपको नहीं मिलेगा। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है पेटीएम का। गाइस, पेटीएम में आपको सिबिल स्कोर देखने को मिल जाएगा, जो लोन के लिए काफ़ी काम में आता है, जो फ़ोनपे में आपको नहीं मिलेगा। गाइस, पेटीएम में आपको पेटीएम बैंक मिल जाएगा, जहां पर आप जीरो बैलेंस में बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपको 2.5% का इंटरेस्ट मिल जाएगा। अगर आपको एक्स्ट्रा बैंक अकाउंट चाहिए, आप पेटीएम के थ्रू बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जो बहुत ही बढ़िया फीचर्स है, जो फ़ोनपे में आपको नहीं मिलेगा। गाइस, पेटीएम में आपको पोस्टपेड का फीचर्स देखने को मिल जाएगा, जहां पर आप कोई भी प्रोडक्ट अभी से बाई करके बाद में पे कर सकते हैं। थर्टी डेज़ का आपको जीरो इंटरेस्ट देखने को मिल जाएगा। गाइस, दोनों में आपको काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन मिल जाएगा, बट पेटीएम में आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन मिलेगा, आप आईपीओ के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जो फ़ोनपे में आपको नहीं मिलेगा। पेटीएम में बिल्ट इन गेम मिल जाएगा, जिसको खेल के आप अर्न कर सकते हैं, फ़ोन पे में आपको मिलेगा बट ज़्यादा गेम का ऑप्शन नहीं मिलेगा जितना पेटीएम में मिल रहा है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। पेटीएम में आपको मिनी ऐप स्टोर मिल जाएगा जहां पर काफ़ी सारा ऐप देखने को मिलेगा और अलग से कैटेगरी आपको देखने को मिल जाएगा, जहां पर इस ऐप से अगर आप कुछ भी बाय करते हैं आपको एक्स्ट्रा ऑफ देखने को मिलेगा। फ़ोनपे में आपको ऐप मिलेगा बट ज़्यादा ऐप का सपोर्ट नहीं मिलेगा। गाइस पेटीएम के कैशबैक एंड ऑफर सेक्शन में जैकपॉट, पार्टिसिपेंट एंड विन का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जहां पर आप आईफोन, वीवो एंड ओप्पो के फ़ोन भी जीत सकते हैं। गाइस दोनों ऐप में आपको कैशबैक मिल जाएगा बट पेटीएम में जितना कैशबैक मिलता है उस हिसाब से फ़ोनपे में उतना कैशबैक नहीं मिलता है। क्योंकि मैं पेटीएम को पर्सनली यूज़ किया हूँ तो मुझे फ़ोनपे से पेटीएम में ज़्यादा कैशबैक मिला है। पेटीएम ऐप के अपडेट के बाद ये ऐप पहले से बहुत ही स्मूथ हो गया है और आपको अलग-अलग सेक्शन देखने को मिल जाएगा जो यूज़ करने के लिए काफ़ी ईजी है। दोनों में आपको वॉलेट मिल जाएगा बट पेटीएम वॉलेट काफ़ी यूज़फुल है फ़ोनपे से। दोनों में आपको क्यूआर स्कैन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, पेटीएम में यहाँ पर आपको मिलेगा और फ़ोनपे में इसके कॉर्नर में आपको मिलेगा। गाइस फ़ोनपे से पेटीएम में आपको ये एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाएगा।
गाइस अगर आप पेटीएम ऐप के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं तो वीडियो के आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। और मेरे हिसाब से फ़ोनपे से पेटीएम ज़्यादा बढ़िया ऐप है, जहां पर आपको एक्स्ट्रा फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा और mobile recharge के ऊपर आपको एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं लगेगा। इस वीडियो के बारे में अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और भाई का वीडियो अगर आपके लिए ज़रा से यूज़फुल हुआ है तो प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को ज़रूर सपोर्ट करना और वीडियो को लाइक कर देना। फिर से मुलाकात होगी एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Always keep smiling. Good bye.